इस वीडियो में लाइव डेमो फुल प्रोसेस बताएं कैसे आप लोग अपना SSP portal पे फोटो और signature को अपडेट करोगे। चाहे आप सीए फाउंडेशन का एग्जाम दिसंबर 23 में दे रहे हो या सीए इंटरमीडिएट एंड फाइनल का एग्जाम नवंबर 23 में दे रहे हो, फोटो और signature को कैसे अपडेट करना डिटेल में इस वीडियो में जानेंगे। साथ में क्या गाइडलाइन है इसके बारे में भी आप लोगों को अपडेट करेंगे। स्टूडेंट्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप लोग इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और announcement मिस ना हो पाए। सब्सक्राइब जरूर करें। जैसे कि आप लोगों को पता है सीए फाउंडेशन इंटरमीडिएट फाइनल का एग्जाम फॉर्म फिलिंग 2 अगस्त 2023 से स्टार्ट हो रहा है। आखिरी डेट रहेगा 23 अगस्त 2023 without late fine. With late fine exam form fill कर सकते हो 30 अगस्त 2023 तक। फोटो और signature अपडेट करने में एक से सात वर्किंग डेज लग जाता है। तो अगर आपको 2 अगस्त को एग्जाम फॉर्म फिल करना है तो उसके हिसाब से आप लोग सोच करके अपडेट कर दीजिएगा अपना फोटो और signature. ऐसा भी केसेस हो सकता है कि लास्ट डेट पे आप फोटो और signature अपडेट किए हो, अपडेट का आप वेट करो, लेकिन लास्ट डेट जाने वाला है एग्जाम फॉर्म का, तो आप लोग वेट ना करें फोटो और signature अपडेट होने का। SSP portal पे तुरंत आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर दीजिएगा। बेटर है कि अभी समय बचा हुआ है तो जल्द से जल्द अपना फोटो और signature जिन भी स्टूडेंट्स को अपडेट करना अपडेट कर दीजिए। कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना सीए फाउंडेशन इंटरमीडिएट फाइनल का डिटेल वीडियो इस चैनल पे 2 अगस्त को आ जाएगा। फोटो और signature अपडेट करने के लिए आपको SSP portal पे लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन नहीं कर पा रहे हो तो मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कैसे लॉगिन करना मैंने डिटेल में समझा रखा है उस वीडियो में। देखो, सबसे पहले बात कर लेते हैं फोटो या आपका कलरफुल या नहीं तो ब्लैक एंड व्हाइट दोनों होगा चलेगा। 80% फेस विजुअल होना चाहिए, फोटो का बैकग्राउंड व्हाइट होना चाहिए, टोपी चश्मा ये सब लगा करके आपको फोटो क्लिक नहीं करवाना है। और हाँ, जिसको आई प्रॉब्लम है वो चश्मा लगा सकते हैं। और आपको स्ट्रेट फोटो खिंचवाना है, सेल्फी फोटो अलाउ नहीं है। कुछ स्टूडेंट को मैं देखता हूँ डाउट आ जाता है और वो लोग सेल्फी फोटो अपलोड किए होते हैं। प्लीज सेल्फी फोटो को अपलोड नहीं करना है। देखो, जिनका भी फोटो ICAI guideline के हिसाब से फोटो और signature उनको दोबारा अपडेट नहीं करना, जिनका नहीं है प्लीज अपडेट कर दीजिए। क्वेश्चन आ सकता है सब कुछ सही है, बैकग्राउंड फोटो का व्हाइट नहीं है तो क्या करें, प्लीज अभी टाइम में अपडेट कर दीजिए। एक और बात, फोटो को आपको जेपीजी नहीं तो जेपीईजी फॉर्मेट में अपडेट करना है, 20 से 50 के बी में। अगर इससे ज़्यादा केबी का होगा अपडेट नहीं होगा। पीडीएफ रूप में अपडेट करना चाहोगे फोटो को तो भी अपलोड नहीं होगा। तो प्लीज आप जेपीजी नहीं तो जेपीईजी फॉर्मेट में ही फोटो को अपलोड करें। कुछ स्टूडेंट photo and signature को पीडीएफ बना करके अपडेट करते रहते हैं और डाउट मुझसे पूछते हैं कि फोटो नहीं अपडेट हो रहा है, signature नहीं अपडेट हो रहा है, तो यही मिस्टेक कर रहे हो। Signature का बात किया जाए तो signature व्हाइट पेज पे आपको ब्लैक बॉल पेन से signature करना है। क्वेश्चन आ सकता है रेड signature है, ब्लू signature है, क्या करें, प्लीज अपडेट कर दीजिए, टाइम है। Signature को भी जेपीजी नहीं तो जेपीईजी फॉर्मेट में अपडेट करना है। केबी का बात किया जाए तो 10 से 20 केबी का होना चाहिए। फोटो का ऐसा साइज होना चाहिए और signature का ऐसा साइज, व्हाइट पेज पे ही आपको signature करना है।
इसी साइज में आपको व्हाइट पेज पे signature करके आपको फोटो क्लिक करके अपडेट कर देना है स्कैन करके। मैंने शॉर्ट में आईसीएआई का गाइडलाइन बता दिया, फोटो और signature से रिलेटेड इतना ही जान लोगे आपके लिए काफ़ी है। स्टूडेंट के पास दो ऑप्शन है, शॉप पे जाओगे व्हाइट बैकग्राउंड वाला फोटो क्लिक करवा लोगे और फोटो आएगा स्कैन करके अपलोड कर देना है। Signature को तो खुद से आप बना सकते हो, खुद से व्हाइट पेज पे ब्लैक बॉल पेन से signature करना, फोटो को क्लिक कर लेना, स्कैन कर लेना कोई भी स्कैनर से और, और अपडेट कर देना है। अगर किसी स्टूडेंट के पास रेड बैकग्राउंड ब्लू बैकग्राउंड है तो मैं इस वीडियो में ये प्रोसेस भी बता देता हूँ। आप चाहो तो रेड बैकग्राउंड को या ब्लू बैकग्राउंड कोई भी बैकग्राउंड हो उसको व्हाइट में कन्वर्ट करके अपलोड कर सकते हो घर बैठे ही। मान लेते हैं कुछ स्टूडेंट इतना भी आलसी है कि व्हाइट पेज पे ब्लैक बॉल पेन से signature नहीं कर सकते, उनके पास ब्लू पेन का signature किया हुआ फोटो है, तो मैं इस वीडियो में ये भी प्रोसेस बता देता हूँ कि ब्लू पेन का या किसी भी पेन का अगर signature होगा तो उसको आप ब्लैक बॉल पेन के signature में कन्वर्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको गूगल पे लिखना है बैकग्राउंड फोटो रिमूवर। जैसे ही लिख के सर्च करते हो सबसे पहले वाले आपको वेबसाइट पे आ जाना है। सबसे पहले फोटो के बारे में बता देना है, किसी का रेड बैकग्राउंड का फोटो होगा या ब्लू बैकग्राउंड का, तो कैसे व्हाइट में कन्वर्ट करें। कोई भी एक फोटो को सेलेक्ट कर लेना है जिसको आप अपलोड करना चाहते हो, वो ब्लू बैकग्राउंड का हो या रेड बैकग्राउंड का हो, उसको व्हाइट में कैसे कन्वर्ट करना है। ये फोटो ब्लू बैकग्राउंड का है, जैसे ही अपलोड करोगे तो आपके सामने ऐसा बन जाएगा, लेकिन ऊपर में एडिट का ऑप्शन आपको शो कर रहा है। जैसे आप एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो आपके सामने बैकग्राउंड का फोटो आना स्टार्ट हो जाएगा। आप जो भी बैकग्राउंड, आपको व्हाइट बैकग्राउंड को ही सेलेक्ट करना है इसमें से। तो साइड में ऑप्शन है, आपको स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आ जाना है। फोटो में ही रहने देना, कलर पे मत क्लिक कर देना, फोटो में रख करके नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। आपको यहाँ पे मिल ही जाएगा व्हाइट बैकग्राउंड वाला फोटो। तो आपको देखना है कहाँ पे व्हाइट बैकग्राउंड वाला फोटो है। तो यहाँ पे देखोगे कि आपके सामने व्हाइट बैकग्राउंड है, तो आपको जैसे ही इस पे क्लिक करोगे बैकग्राउंड व्हाइट हो जाएगा। डाउनलोड का ऑप्शन है, डाउनलोड पे क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे फोटो डाउनलोड हो जाएगा, बैकग्राउंड व्हाइट रहेगा। इस तरीके से आप अपने फोटो के बैकग्राउंड को व्हाइट कर सकते हो। दूसरा भी ऑप्शन है, आप दूसरे ऑप्शन को भी ट्राई कर लीजिएगा चाहे तो, कोई जरूरी नहीं है कि मैं जो बता रहा हूँ वही ऑप्शन को ट्राई करें। देखो मोबाइल से फोटो और signature को स्कैन करना, पीडीएफ बनाना, जेपीजी नहीं तो जेपीईजी फॉर्मेट में कन्वर्ट करना, तो आप डीओसी स्कैनर डाउनलोड करके उससे कन्वर्ट कर सकते हो। मैं इस एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कोई भी पेड प्रमोशन नहीं है, फ्री में। देखो ये व्हाइट signature है, इसको ब्लैक में कन्वर्ट करना, कैसे ये ब्लैक signature होगा, तो आप स्कैन करोगे तो ब्लैक में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे करना इसी वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ। आप डीओसी स्कैनर ऐप को ओपन करोगे, जैसे ही डीओसी स्कैनर ऐप को ओपन करते हो साइड में फोटो वाला आइकन है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको वो फोटो को ले लेना है जो कि ब्लू पेन से signature है या किसी भी पेन का signature, इसको यहाँ पे ले लेना, एडजस्ट कर लेना। इसके नीचे में साइड में आपको कलर फिल्टर शो करेगा, तो आप ब्लैक वाला कोई भी ले लोगे, ब्लैक बॉल पेन वाला यहाँ पे देखोगे सेलेक्ट करके जो भी ब्लैक बॉल पेन जैसा दिखे आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद देख रहे हो ब्लू पेन का signature बन गया, ब्लैक बॉल पेन का signature, इसको शेयर कर लेना। यहाँ पे दो ऑप्शन है, पीडीएफ और जेपीईजी। आपको जेपीईजी में इसको सेव करना है। आप चाहो तो इसको जेपीईजी में शेयर करके कहाँ पे टेलीग्राम पे शेयर कर दीजिए, वहां से उस फोटो को डाउनलोड कर लीजिए या अपने गैलरी में भी सेव कर सकते हो। अब ये काम हो गया। अब आपको सबसे पहले SSP portal पे जाना है, आईसीएआई का ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, सेल्फ सर्विस पोर्टल पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपना लॉगिन डिटेल फिल कर लेना। अगर आप इसमें लॉगिन नहीं कर पा रहे हो फॉरगेट करने के बावजूद भी, तो मैंने वीडियो बना रखा है SSP portal में कैसे लॉगिन करना, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही लॉगिन करोगे SSP portal के होम पेज पे आ जाओगे। नीचे में Profile edit form update profile detail show कर रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना। जैसे ही इस पर क्लिक करते हो थोड़ा सा वेट कर लेना। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, आपको क्या अपडेट करना है, अपडेट आपको फोटो करना है और अपडेट signature, तो इस दोनों ऑप्शन पे आपको टिक कर देना है। मान लेते हैं किसी स्टूडेंट को सिर्फ फोटो अपडेट करना है तो फोटो पे टिक करोगे, किसी स्टूडेंट को सिर्फ signature अपडेट करना है तो signature पे टिक करोगे। इसके बाद साइड में क्लिक टू अपलोड है, इसके हिसाब से यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपलोड कर दोगे। जो भी फोटो बनाए होंगे उसको यहाँ से अपलोड कर दोगे, जो भी जिस नाम से सेव किया होगा फोल्डर को। तो फोटो अभी तक अपडेट नहीं हुआ, सिर्फ यहाँ पे अपलोड हुआ। इसके बाद आप signature को सेलेक्ट करोगे और signature को अपडेट कर दोगे। फोटो और signature अपलोड हो गया। कुछ स्टूडेंट यहाँ तक करने के बाद छोड़ देते, नहीं, नीचे में I agree पे क्लिक करना, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना, फिर ओके पे क्लिक करना, फिर आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और साथ में ईमेल आईडी पे आपको ओटीपी जाएगा। पहले ये कैप्चा को फिल करोगे, इसके बाद सबमिट करोगे, इसके बाद ओटीपी जाएगा। ओटीपी के लिखने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट कर देना। जैसे ही सबमिट करोगे क्लोज कर देना। क्या अभी हो गया? बिल्कुल भी नहीं। नीचे में एक बार फिर से सबमिट करोगे, नहीं करोगे आपका सक्सेसफुल नहीं होगा। इसके बाद ओके पे क्लिक करना। जैसे ही ओके पे क्लिक करते हो आपका फोटो और signature अपडेट हो गया। SSP portal पे आईसीएआई वेरीफाई करेगा इसको एक से दो दिन में, मिनिमम मैक्सिमम सात दिन में SSP portal पे भी शो करने लगेगा। I hope कि मैंने अच्छे से आपको फोटो और signature को कैसे अपलोड करना मैंने इस वीडियो में पूरा डिटेल में बता दिया।
आपके मन में कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। चैनल पे नए हो तो प्लीज स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और announcement मिस ना हो पाए। इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा सारे सीए स्टूडेंट्स के साथ, और मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। शेयर जरूर करें।